को पुलिस मुख्यालय के प्रांगण में सत्यनिष्ठा के साथ यह शपथ लेता हूँ कि मैं आजीवन शराब का सेवन नहीं करूँगा। मैं कर्तव्य पर उपस्थित रहूँ अथवा ना रहूँ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। कल पूरे bihar में नशा मुक्ति दिवस मनाया गया। बता दें कि कल यानी 26 नवंबर को मुख्यमंत्री nitish kumar की अध्यक्षता में patna के ज्ञान भवन में भी कई तरह के कार्यक्रमों का आयोजन हुआ, जहां मुख्यमंत्री nitish kumar ने सभी अधिकारियों और पुलिस बलों को शपथ ग्रहण कराई। साथ ही साथ पूरे bihar के कोने-कोने से शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन किया गया और निचले स्तर से उच्च स्तरीय अधिकारियों तक सभी पुलिस बलों तक यह शपथ ग्रहण कराई गई कि वो ना तो खुद शराब पिएंगे, ना किसी को पिलाएंगे और ना ही किसी को पीने देंगे। बता दें कि कल का दिन bihar के लिए बेहद खास था और कल पूरा bihar मिलकर यह शपथ ग्रहण कर रहा था कि वो शराबबंदी को सफल बनाएगा। बता दें कि मुख्यमंत्री nitish kumar के तरफ से लगातार यह कवायद जारी है कि bihar में शराबबंदी को कैसे सफल बनाया जाए। लेकिन कल जहां एक तरफ पूरा bihar यह शपथ ग्रहण कर रहा था कि शराब नहीं पीनी है, तो वहीं दूसरी तरफ bihar के बगहा के हेडमास्टर को शराब के नशे में धुत पकड़ा गया। बता दें कि कल उन्होंने शपथ ग्रहण की, उसके बाद कल शाम सात बजे वो नशे की हालत में पकड़े गए। जहां एक तरफ ये हेडमास्टर जो है उन्होंने दिन में ये शपथ ग्रहण की, ना तो वो खुद शराब पिएंगे, ना किसी को पिलाएंगे और ना ही किसी को पीने देंगे। साथ ही साथ अपने शपथ पत्र पर उन्होंने उन्होंने हस्ताक्षर भी किए, तो वहीं दूसरी तरफ शाम में वो खुद नशे की हालत में पकड़े गए। क्या कुछ मामला निकलकर सामने आया है बगहा के हेडमास्टर को लेकर, उनकी गिरफ्तारी कहां से हुई है और किस स्थिति में उन्हें पकड़ा गया है, आइए इसकी पूरी जानकारी आपको देते हैं। बता दें कि बगहा में पुलिस ने एक प्राथमिक विद्यालय के हेडमास्टर को शराब के नशे में गिरफ्तार किया। मजेदार बात यह है कि ऐसा उस दिन हुआ जिस दिन पूरा bihar शराब सेवन नहीं करने की शपथ ले रहा था। घटना शुक्रवार की शाम सात बजे की है। अरेस्ट किए गए हेडमास्टर कुंदन कुमार गोड़ पिपरासी के त्रिपत नगर के प्राथमिक विद्यालय में है। थानाध्यक्ष राजीव कुमार सिन्हा ने बताया कि उक्त शिक्षक यूपी के छितौनी से शराब का सेवन करके आ रहा था। गुप्त सूचना पर पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। थानाध्यक्ष ने बताया कि शिक्षक का मेडिकल जांच कराकर शनिवार को जेल भेज दिया जाएगा। एसपी किरण कुमार गोरख यादव ने बताया कि मेडिकल जांच के बाद आई रिपोर्ट के अनुसार शिक्षक पर कार्रवाई की जाएगी। शिक्षक ने दिन में अपने सहायक शिक्षकों के साथ बच्चों को शराब से दूर रहने की शिक्षा भी दी।
और शपथ पत्र भी बढ़ा। स्वयं शराब ना पीने की शपथ भी ली, लेकिन जैसे ही सूरज अस्त हुआ यूपी की तरफ वो चल पड़े। यूपी में जमकर दारू पी और फिर अपने घर bihar के लिए निकल पड़े, लेकिन बॉर्डर पर ही पिपरासी थाना के पुलिस से मुलाकात हो गई। कल ही मुख्यमंत्री nitish kumar ने सभी सरकारी कर्मियों को जीवन भर शराब का सेवन ना करने की शपथ दिलाई थी। सभी विद्यालयों में भी इससे जुड़ा कार्यक्रम आयोजित किया गया था। बता दें कि जहां पर शिक्षक नशे की हालत में पकड़े गए थे, वहां से 300 मीटर की दूरी पर यूपी में शराब की दुकान है। इसका फायदा bihar के शराबी बखूबी उठाते हैं। टहलते हुए यूपी में जाकर शराब पीते हैं और फिर bihar में आकर सो जाते हैं। बता दें कि कल देर शाम 7 बजे बघा के हेडमास्टर को पुलिस ने यूपी bihar के बॉर्डर से पकड़ लिया, जहां पर वो यूपी से शराब की नशे में धुत bihar अपने घर वापस लौट रहा था। बता दें कि जहां एक तरफ कल इस हेडमास्टर ने दिन में बच्चों को ये सबक दी और ये सिखाया कि शराब का सेवन किसी भी हालत में नहीं करना है, और साथ ही साथ खुद शपथ पत्र भरकर उन्होंने ये शपथ ग्रहण की वो कि ना तो वो खुद शराब पिएंगे और ना ही किसी को पिलाएंगे। तो दूसरी तरफ कल जैसे ही सूरज अस्त हुआ वो यूपी की तरफ चल पड़े और वापस आते समय वो शराब की हालत में पुलिस को मिले, जिसके बाद पुलिस ने उनकी गिरफ्तारी कर ली और अब पुलिस आगे की कार्रवाई जारी कर रही है। बता दें कि एक तरफ नीतीश सरकार की तरफ से लगातार ये कवायद चल रही है कि bihar में शराबबंदी को हर तरीके से सफल बनाया जाए, तो वहीं bihar के हेडमास्टर शपथ ग्रहण करने के बाद दूसरी तरफ नशे की हालत में नजर आ रहे हैं। अभी के लिए इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ मौजूद रहे News4Nation में। नमस्कार।